जय हिंद दोस्तों, welcome to the online study exam. आज हम इस वीडियो में दोस्तों Bihar Daroga स्पार्क का Practice Set नंबर 9 का डिस्कस करेंगे। इस बुक में फ्रेंड्स 100 प्रश्न दिए गए हैं जो 2 घंटे के होते हैं, 200 अंक का होते हैं और 2 घंटे समय दिया जाता है। इससे पहले का फ्रेंड्स अगर आप सेट जो है 1 से लेकर 8 तक जो आप नहीं देखें फ्रेंड्स, तो उस सेट को आप जो है Description में जो है लिंक दिया गया है या आप जो है चैनल पर मेरे जा कर के आप देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, और वीडियो को लिंक को अपने दोस्तों के साथ ग्रुप में ज़रूर शेयर करिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो के अंत में आप अपना जो है स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आपका स्कोर कितना रहा। चलिए हम आज के सेशन को शुरू करते हैं दोस्तों। हमारा आज का पहला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी का अधिवेशन बिहार के किस शहर में हुआ था? तो दोस्तों इसका आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर 4, यानी कि जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ सैंतीस का अधिवेशन बिहार के जो है भागलपुर शहर में हुआ था। ऑप्शन नंबर जो है 4 इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया दोस्तों कि त्रावणकोर में कांग्रेस के ने त्रावणकोर राज्य के जिस दीवानी की स्वेच्छा, स्वेच्छाचारी सरकार के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ किया था, वे कौन थे? तो फ्रेंड्स इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा सी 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 पी रामास्वामी अय्यर थे। सी पी रामास्वामी जो थे त्रावणकोर में कांग्रेस के त्रावणकोर राज्य के जो है जिस दीवानी के स्वेच्छाचारी सरकार के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ किए थे सी पी स्वामा सी सी पी जो है रामास्वामी अय्यर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया, सत्ता हस्तांतरण के समय निम्नलिखित राज्यों में से एक में कांग्रेस दल का पूर्ण विकसित संगठन था। तो फ्रेंड्स यह विकसित संगठन आपका था मैसूर का। मैसूर जो था फ्रेंड्स यह सत्ता हस्तांतरण के समय जो निम्नलिखित राज्यों में से कांग्रेस दल का पूर्ण विकसित संगठन था मैसूर। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है कि सन 1930 में कांग्रेस का सविनय अवज्ञा आंदोलन इतना सफल हुआ कि निम्नलिखित शहरों में से एक में अंग्रेजी राज के चिन्ह कई महीनों तक गायब से हो गए थे। तो यह गायब होने वाला था तो बढ़ाई बढ़ी से। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है कि झंडा गीत किसने लिखा था? तो झंडा गीत लिखा था फ्रेंड श्यामलाल पार्षद ने। ऑप्शन नंबर जो है 4 इसका राइट आंसर हो जाएगा, श्यामलाल पार्षद ने। अगला प्रश्न दिया गया कि हाल ही में दार्जिलिंग की विकसित किस चाय की किस्म को जापान की एक कंपनी ने रिकॉर्ड उन्नीस हज़ार रुपये किलो की कीमत पर खरीदा है? तो यह उन्नीस हज़ार रुपये किलो की कीमत पर जो है खरीदी गई चाय का नाम है तो मकई बारिश चाय। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर है। मकई बारिश चाय जो है यह दार्जिलिंग की एक चाय की किस्म है जिसे जापान की एक कंपनी ने रिकॉर्ड उन्नीस हज़ार रुपये किलो की कीमत पर खरीदा था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया है, किस घटना के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस लिया था? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा चौरी चौरा कांड जो है, इसके कारण जो है असहयोग आंदोलन जो महात्मा गांधी ने वापस ले लिया था। यह जो है 1922 में चौरी चौरा कांड घटा था। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है कि सर्वोदय शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका सबसे पहले प्रयोग करने वाले हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के द्वारा जो है सर्वोदय शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा दिया गया कि नौ कि पूना समझौता का उद्देश्य क्या था? तो पूना समझौता का उद्देश्य था फ्रेंड्स आपका दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देने का जो है यह पूना समझौता का मेन उद्देश्य था। अगला प्रश्न दिया गया है कि अंग्रेजी अंग्रेजी द्वारा भारतीयों को उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता हस्तांतरित किए जाने के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन थे? तो उस समय जो है कांग्रेस का अध्यक्ष थे ऑप्शन नंबर चार इसका हो जाएगा जे बी कृपलानी। जब जो है अंग्रेजी द्वारा भारतीयों को उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता हस्तांतरित किए जाने के समय कांग्रेस का अध्यक्ष थे J B Kripalani. Option number चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंगाल में जो है उन्नीस सौ पाँच में विभाजन हुआ, जिसके विरोध के फलस्वरूप यह दोबारा विभाजित हुआ। तो यह जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ ग्यारह में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से एक ने युद्ध के समय भारत की रक्षा के कानून के प्रावधानों को जिससे उन्नीस सौ पंद्रह में पंजाब में गदर के विरुद्ध इस्तेमाल किया था, शांति के समय भी जारी रखना चाहा था, यह कौन था? तो इस व्यक्ति का नाम था लॉर्ड जो है आपका हार्डिंग था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा जो है युद्ध के समय भारत की रक्षा के कानून के प्रावधानों को जिसे 1915 में पंजाब में गदर के विरुद्ध जो इस्तेमाल किया गया था, जो शांति के समय में भी जारी रखना चाहा था लॉर्ड हार्डिंग ने। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है, अमृतसर में जालियांवाला बाग में भीड़ का दमन हुआ था, तो यह कब हुआ था? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जो है जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन की असफलता इनकी छत्र छाया में हुआ था, तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह जो असफलता हुआ था इरविन और गांधी के समझौता के कारण। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, गांधी इरविन समझौता के कारण हुआ था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है, इस सन उन्नीस सौ पैंतीस में निम्नलिखित में से एक आदेश पारित करके अखिल भारतीय कांग्रेस समिति को गैर कानूनी करार दे दिया गया था। दोस्तों वह आदेश क्या था? तो उस आदेश को जो है गैर कानूनी संघ आदेश कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सन उन्नीस सौ पैंतीस में जो है एक आदेश पारित करके जो अखिल भारतीय कांग्रेस समिति को गैर कानूनी करार दे दिया गया था गैर कानूनी संघ आदेश के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है, स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेज मित्र कौन थे? तो स्वाधीनता आंदोलन के समय रेवरेंड चार्ली एंड्रयूज थे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हुआ। रेवरेंड चार्ली एंड्रयूज जो थे स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेजी मित्र थे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया कि प्रथम भारतीय जिन्होंने स्वाधीन भारत में स्वाधीन भारत में गवर्नर जनरल का पदभार ग्रहण किया था वे कौन थे? तो आपका इसका राइट आंसर हुआ सी राजगोपालाचारी जो थे प्रथम भारतीय जिन्होंने स्वाधीन भारत में गवर्नर जनरल का पदभार ग्रहण किया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी राजगोपालाचारी का उपनाम फ्रेंड्स राजा जी के नाम से जानते हैं, राजा जी याद रखिएगा, राजा जी इनका जो है उपनाम है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स, इलाहाबाद इलाहाबाद में संपन्न कांग्रेस कार्यकारिणी समिति की बैठक अप्रैल मई उन्नीस सौ सैंतालीस में निम्नलिखित सदस्यों में से एक सदस्य भारत के नाजीवाद और फांसीवाद तथा साम्राज्यवाद विरोधी निश्चित निश्चय रुख के कारण जापान के विरुद्ध गुरिल्ला युद्ध की अपनी योजना के पक्ष में बहुत मत जुटाने में सक्षम हुए थे, वे कौन थे? तो यह बहुमत जुटाने वाले व्यक्ति थे आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है ये बहुमत जुटाए थे। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी का मानना था कि द्वितीय विश्व युद्ध में भागीदारी के आशय निम्नलिखित सिद्धांत का उल्लंघन होगा। तो यह सिद्धांत का उल्लंघन था न्याय के लिए। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी का मानना था कि द्वितीय विश्व युद्ध में भागीदारी में आशय जो है न्याय का उल्लंघन होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, भारत अवस्थित है दोस्तों। तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। सभी लोग जानते हैं कि भारत आठ डिग्री आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से जो है सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर तक तथा देशांतर देखा जाए तो अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर पूर्व से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूरब के मध्य है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया कि हिमालय से काट कर एक बह कर आने वाली नदियाँ कौन सी हैं? तो यह नदियाँ थी आपका ब्रह्मपुत्रा, सतलज और सिंधु। ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब्रह्मपुत्रा, सतलज और सिंधु एक ऐसी नदियां हैं जो हिमालय से काट कर एक बहकर आने वाली नदियां हैं। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है कि सूची एक और सूची सूची एक और सूची दो को मिलान करना दोस्तों। तो सूची एक में दिया गया है कि वन के प्रकार दिया गया है और सूची दो में जो प्रदेश दिया गया है। तो चलिए इसको मिलान करते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो होता है यह आपका कहाँ होता है? तो यह जो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जो होता है ये शिलोंग पठार सह्याद्री क्षेत्र में होता है, यानी एक क्या आपका हो जाएगा दो। ये शिलोंग जो है पठार में होता है, यानी कि दो हो जाएगा एक के दो। मानसून जो होता है यह आपका यानी कि छोटा नागपुर पठार यानी कि शिवालिक क्षेत्र में होता है, यानी कि एक हो जाएगा। और देखिएगा शीतोष्ण जो होता है आपका, यह आपका कहाँ होता है तो पूर्वी, पूर्व और पश्चिमी हिमालय नीलगिरी में होता है। शीतोष्ण जो होता है पूर्वी और पश्चिमी नीलगिरी क्षेत्र में होता है। और कच्छ मैंग्रोव जो होता है यह आपका कहाँ होता है तो यह आपका पश्चिम बंगाल के तराई में होता है, यानी कि ये इसका हो जाएगा, यानी कि आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दो एक चार तीन, ऑप्शन नंबर जो है तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। भारत में ताम्र स्वर्ण लौह, भारत में ताम्र स्वर्ण लौह कोयला निम्नलिखित में से किस वर्ग के स्थान से क्रमबद्ध है? तो यह आपका क्रमबद्ध था क्षेत्रीय कोलार कुद्रेमुख झरिया से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में ताम्र स्वर्ण और लौह कोयला निम्नलिखित में से जो है क्षेत्रीय कोलार कुद्रेमुख झरिया से होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नवीनतम पुस्तक Modi Midas touch in foreign policy के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है सुरेंद्र कुमार। ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सुरेंद्र कुमार के द्वारा जो है नवीनतम पुस्तक Modi Midas touch in foreign policy के लेखक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में गो एंबुलेंस सेवा कहाँ शुरू किया गया था? गो के लिए यानी कि जो जान यानी कि गायों के लिए जो है एंबुलेंस सेवा शुरू करने वाला यह आपका हो जाएगा खरगोन। खरगोन जो है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न दिया गया है कि भारत में कोर उद्योग क्या है? तो भारत में जो है कोर उद्योग जो है विद्युत, कोयला और पेट्रोलियम पदार्थ का उत्पादन होता है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि इनमें से सभी ये कोर कोर उद्योग के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया कि विश्व में विशाल वलित यानी कि फोल्ड पर्वतों की रचना आज से लगभग कितना बिलियन वर्ष पूर्व हुआ है? तो इसका जो है हुआ है तीस जो बिलियन वर्ष पूर्व हुआ है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा तीस बिलियन वर्ष पूर्व। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया दोस्तों, यहाँ पे मिलान करना है। विश्व में अस्सी प्रतिशत सक्रिय ज्वालामुखी निम्नलिखित में से किन पेटियों में पाया जाता है? तो यह आपका पेटी कौन सा हो जाएगा? तो मध्य महाद्वीपीय पेटी और जो है परिप्रशांत पेटी, यानी कि दो और तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि option number A, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। मध्य और जो है परिप्रशांत पेटी में जो है मध्य महाद्वीपीय पेटी और परिप्रशांत पेटी में जो है यह जो क्या होता है अस्सी प्रतिशत सक्रिय ज्वालामुखी पेटियां पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व में विशालतम स्वर्ण क्षेत्र दक्षिण अफ्रीका की निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणियों में अवस्थित है?
तो यह जो है विटार स्टरेंड के जो है श्रेणियों में अवस्थित होता है। विटवाटरस्रैंड के श्रेणियों में जो है सर्वाधिक विशालतम स्वर्ण क्षेत्र दक्षिण अफ्रीका में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया कि विश्व में अधिकतम संभाव्य जल शक्ति वाले कतिपय नदी बेसिन कौन सा है? तो यह आपका नदी बेसिन है कांगो, कोलंबिया और यांगटिसी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, कांगो, कोलंबिया, यांगटिसियांग जो है यह विश्व में अधिकतम संभाव्य जल शक्ति वाले कतिपय नदी बेसिन होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से प्रमुख समूहन में हमें विश्व की दो तिहाई जनसंख्या का मधुमक्खी छत्ते की भांति संकेंद्रण देखने को मिलता है? तो यह संकेंद्रण देखने को मिलता है आपका क्या हो जाएगा? तो दक्षिण पूर्व एशिया में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है कि यूएनओ के चार्टर पर हस्ताक्षर हुए थे कब? तो यूएनओ के चार्टर हस्ताक्षर किया गया था तो यह जो है सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में किया गया था, यानी कि सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में जो है यूएनओ को हस्ताक्षर हुए थे। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। सोवियत संघ का विघटन कब हुआ था? तो सोवियत संघ जो का विघटन जो है यह दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका के इतिहास में एकमात्र अनिर्वाचित राष्ट्रपति कौन बने थे? यानी कि बिना निर्वाचन के निर्वाचित के जो है राष्ट्रपति बनने वाले कौन थे? तो यह राष्ट्रपति आपका थे फोर्ड। फोर्ड जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के इतिहास में एकमात्र अनिर्वाचित राष्ट्रपति बने थे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का स्थायी मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों इस प्रश्न का एकदम बहुत आसान प्रश्न है, इसका आप लोग आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अस्थायी मुख्यालय कहाँ है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारतीय संविधान में जो है यहाँ पे दिया गया है निम्नलिखित पदों की वरीयता की दृष्टि से कौन सा सही क्रम है? तो पदों की वरीयता की दृष्टि से देखा जाए दोस्तों तो राज्यों के राज्यपाल होता है, उसके बाद भारत के मुख्य न्यायाधीश, फिर राज्यों के मुख्यमंत्री, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया है कि वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक होता है? तो यह जो आपका स्वीकृति भारत के राष्ट्रपति का होना जरूरी है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे थे? तो लगातार दो बार राष्ट्रपति बनने वाले डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। वह कौन सी सभा जिसका अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो उस सदन को हम लोग जो है राज्यसभा कहते हैं। राज्यसभा जो है एक ऐसा सदन है जिसका अध्यक्ष सदस्य नहीं होता। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न दिया गया कि लोकसभा की कार्यवाही में भाग लेने वाले अधिकारी नहीं होता है, तो वह अधिकारी जो है आपका भारत के राष्ट्रपति का सचिव नहीं होता है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा की कार्यवाही में भाग लेने वाला जो है भारत के राष्ट्रपति का सचिव नहीं होता। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति को विशिष्ट विशिष्ट केंद्र राज राजकोषीय संबंधों के बारे में सुझाव किसने दिए द्वारा दिया जाता है? तो यह सुझाव जो है किसके द्वारा जाता है? तो यह वित्त आयोग के द्वारा जो यह सुझाव दिया जाता है। भारत के राष्ट्रपति को विशिष्ट केंद्र राज राजकोषीय संबंधों के सुझाव जो है वित्त आयोग के द्वारा दिया जाता है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता पूर्वक बिहार में समाजवादी विचारधारा के प्रसार का श्रेय किसे जाता है? तो यह जो है श्रेय आपको कांग्रेसी कार्यकर्ता की क्रांतिकारिता को जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश राज में बिहार के कृषक वर्गों को निम्नलिखित श्रेणियों में से रखा जा रखा जा सकता है। तो यह रखा जा सकता है आपका राइट आंसर हो जाएगा पंचमुखी वर्गीकरण में, यानी कि फाइव फोल्ड के वर्गीकरण में रखा जा सकता है। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के भौतिक विभागों के आप निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं है? तो बिहार के भौतिक विभागों से आप निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है, सम्मिलित नहीं करेंगे? तो यह जो है आपका पूर्वी गंगा का मैदान को सम्मिलित नहीं करेंगे। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा। जबकि छोटा नागपुर पठार, उत्तर गंगा मैदान और दक्षिण गंगा मैदान को सम्मिलित करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न दिया है कि बिहार में निम्न में से कौन से समूह की नदियां गंगा अथवा उसकी सहायक नदियों के उत्तर की ओर आकर मिलती है? तो उत्तर की ओर से आकर मिलने वाली नदियां कौन कौन सी है? तो यह आपका हो जाएगा गंडक, कमला और बागमती, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। गंडक, कमला और बागमती जो है यह उत्तर सहायक नदियां हैं, आकर मिलती हैं, गंगा नदी में आकर मिलती हैं। संविधान के तिहत्तरवां संशोधन का संबंध किससे है? तो संविधान के तिहत्तरवां संशोधन जो है यह आपका जो है पंचायती राज अधिनियम से है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पंचायती राज अधिनियम। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह जो है पंचायती राज अधिनियम जो है यह उन्नीस सौ जो है बानवे में जो है पंचायती राज अधिनियम, यह जो आपका पंचायती राज अधिनियम जो है यह आपका उन्नीस सौ बानवे में आया था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न है कि किस संशोधन से समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता और राष्ट्र एकता अखंडता शब्द भारतीय संविधान में जोड़ा गया था? तो यह जो है बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत जो है जोड़ा गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बयालीसवां संविधान संशोधन जो दोस्तों यह जो है उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। ऑप्शन यानी कि उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन। जैसे दोस्तों यहाँ पे जो है बयालीसवां, तो बयालीस में किस जोड़ने पर कितना आता है? तो चार और दो छः अंक होता है। तो अंतिम में जो है यानी कि छः आता है, तो यहाँ भी छः आ गया, यानी कि याद रखिएगा छिहत्तर में। अगर चौवालीसवां पूछा जाए दोस्तों तो चार चार कितना होता है? आठ। तो यह जो चौवालीसवां संशोधन दोस्तों उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था, यह ध्यान रखिएगा। बावनवां संविधान संशोधन दोस्तों यह यह आपका दल बदल से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, कौन सा आर्थिक अधिसंरचना में नहीं आता है? तो यह आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शिक्षा एवं स्वास्थ्य जो है यह आर्थिक संरचना में नहीं आता है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एस्पेरो एस्पेरांटो जो है क्या है? तो एस्पेरांटो जो एक प्रकार का जो है स्पेन का एक बंदरगाह नगर है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। स्पेन का बंदरगाह नगर है एस्पेरांटो। किस एकमात्र देश की सीमा बिहार राज्य से जुड़ती है? तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नेपाल की जो सीमा जो है एकमात्र जो है सीमा जो है बिहार राज्य से जुड़ती है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयुक्त होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? तो यह पदार्थ किस चीज़ का बना होता है? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार, यानी कि यह जो है आपका टीना और शीशे का एक मिश्र धातु का बना होता है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्यूज फ्रेंड्स हमेशा जो है गर्म तार यानी कि जीवित तार में लगाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया है कि आप एक लिफ्ट में खड़े हैं तो लिफ्ट के फर्श पर आपके भार द्वारा लग रहा बल कितना होगा? तो यह जो है हमारे द्वारा लगने वाला बल जो है आपका लिफ्ट के 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर त्वरण के नीचे जाते समय शून्य होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि जब एक पत्थर को चाँद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? तो जब हम पत्थर को चाँद से पृथ्वी पर लाते हैं तो इसका जो है वह है इसका भार बदल जाएगा, परंतु द्रव्यमान नहीं। भार में अंतर आएगा लेकिन द्रव्यमान में नहीं अंतर आएगा। अगला प्रश्न यह है कि शुष्क बर्फ ड्राई आइस क्या होता है? तो शुष्क बर्फ फ्रेंड्स ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को बोलते हैं। जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को निम्न ताप पर अगर ठंडा करते हैं तो यह बर्फ जैसा यानी कि ठोस बन जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट राइट आंसर हो जाएगा। पीतल के बर्तनों में कलाई करते समय गर्म बर्तन के सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनिया क्लोराइड के चूर्ण से निकालने वाला धुआँ कौन सा होता है? तो उस धुआँ के हम लोग जो है अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। वह जो होता है अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का होता है।
नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया गया कि जस्ता के एक आयतन भाग घनत्व इकहत्तर सौ किलोग्राम पर मीटर क्यूब है तो आयतन भाग तांबा का जो है घनत्व नवासी हज़ार किलोग्राम पर मीटर क्यूब है। इसे मिलाने पर पीतल बनता है तो पीतल का घनत्व कितना होगा? तो इसका जो पीतल का घनत्व आपका हो जाएगा तिरासी सौ किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर। ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मीटर क्यूब हो जाएगा तिरासी सौ किलोग्राम पर मीटर क्यूब इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि अल्कोहलिक यानी कि खमीरन का आखिरी उत्पाद क्या होता है? तो इसका आखिरी उत्पाद होता है इथाइल अल्कोहल। इथाइल अल्कोहल जो है अल्कोहलिक खमीरन का आखिरी उत्पाद होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दिया जाएगा दोस्तों कि वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, तो धातु कौन सी होगी? तो वह धातु आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि तांबा। तांबा जो होता है फ्रेंड्स वायु में थोड़ी देर रखने पर जो है धातु के ऊपर जो है हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा तांबा। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की बोतल में नहीं रखा जाता क्योंकि यह अपक्रिया करता है किससे? तो यह अपक्रिया जो है आपका कांच की सिलिकॉन ऑक्साइड से करता है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसीलिए जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड को कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किसका प्रयोग में लाया जाना लाया जाता है? तो कच्चे फलों को पकाने के लिए जो हम लोग एथिलीन का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर जो है चार इसका राइट आंसर होगा, एथिलीन। अगला प्रश्न है कि विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन है एक प्रकार का क्या है? तो यह एक प्रकार का जो एस्टर है। ऑप्शन नंबर जो है चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि दिया गया कि जस्ता के एक बर्तन का विद्युत लेपन यानी कि इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोइंग जो है किस विधि द्वारा करते हैं? तो इसका जो है बर्तन में ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ता को धन ध्रुव को बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। बर्तन को ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ता के धन ध्रुव बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया दोस्तों कि वायु वायु में कौन सी नोबल गैस नहीं होती है? तो वायु में जो है आपका जो है रेडॉन नोबल गैस नहीं होती। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी विटामिन खून के जमने से आवश्यकता होती है? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन के। विटामिन के जो होता है यह खून के जमने में आवश्यकता होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन जो है, कौन सा एक हार्मोन है? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा इंसुलिन जो है यह एक प्रकार का हार्मोन है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। विकास का कारण क्या है? तो विकास का कारण आपका हो जाएगा पीढ़ी से पीढ़ी अनुकूलन। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लोरोफिल में कौन सा धातु आयन पाया जाता है? तो क्लोरोफिल में जो है आपका मैग्नीशियम धातु आयन पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम।
निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य में अवशोषी अंग नहीं है? तो मनुष्य का जो है यह सामने वाले चपटे दांत कृदंत जो होता है यह अवशोषी अंग नहीं है, जबकि निकटिटेटिंग पर्दा, कर्णपालिका के कर्णाभ मांसपेशी और वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स जो है यह अवशेषी अंग है। नेक्स्ट प्रश्न दिया है कि शर्करों के शर्करों में सबसे मीठी कौन सा होता है? तो शर्करों में सबसे मीठी जो होता है सुक्रोज होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार महान धार्मिक केंद्र है किसके लिए? तो बिहार जो है यहाँ पे जो है सिखों के लिए, जैनों के लिए और बौद्ध धर्मावलंबियों के लिए, तीनों के लिए जो महान धार्मिक केंद्र है। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। झारखंड बिहार से कब पृथक किया गया था? तो झारखंड को बिहार से जो है पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को जो है पृथक किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हिंद महासागर तटीय क्षेत्रीय सहयोग संगठन हिमत छेस की चार्टर का हस्ताक्षर कब हुआ था? तो यह जो है हस्ताक्षर किया गया था आपका मार्च उन्नीस सौ संतानवे में। मार्च उन्नीस सौ संतानवे में जो है हिंद महासागर तटीय क्षेत्र में सहयोग संगठन पर हस्ताक्षर किया गया था। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। भारत ने अपना पहला परमाणु प्रशिक्षण कब किया था? तो यह जो है दोस्तों परमाणु प्रशिक्षण भारत ने पहला किया था, तो यह आपका 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। यह राजस्थान के पोखरण में किया था। अगला प्रश्न है कि सामाजिक अधिसंरचना यानी कि सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में किसे शामिल नहीं किया जा गया है? तो यह आपका जो है तार संचार यानी कि दूर संचार को शामिल नहीं किया गया। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस राज्य की अन्य देशों में भौगोलिक सीमाएं नहीं जुड़ी है? तो यह जो है आपका हरियाणा से जो है ये आपका नहीं जुड़ा हुआ भौगोलिक क्षेत्र। ऑप्शन नंबर जो आपका चार राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत में पालकी फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? तो यह पालकी फेस्टिवल जो है कर्नाटक के बंगलौर में मनाया गया। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बिहार में महात्मा गांधी के पूर्व सापेक्ष राष्ट्रीय सक्रियता की अनुपस्थिति अनुपस्थिति इसके अभाव में देखी जा सकती है। तो यह अनुपस्थिति जो है एकीकृत समुदाय के रूप में देखी जा सकती है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि स्वतंत्रता पूर्वक बिहार में निम्नलिखित में से एक वर्चस्वशाली जाति नहीं थी। तो यह वर्चस्वशाली जाति जो है आपका कुर्मी नहीं था। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि स्वतंत्र स्वतंत्रता पूर्व बिहार में बड़े जमींदारों की राजनीतिक शक्ति बचाने का माध्यम क्या था? तो यह बचाने का माध्यम था आपका आर्थिक स्थिति। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, आर्थिक स्थिति। बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन कब किया था? तो इसका जो गठन आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मार्च उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था। बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन जो है मार्च उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली पता चलता है, तो यह जो है पता कहाँ से चलता है? तो यह धौलावीरा से पता चलता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है, तो यह जो सोलह महाजनपदों की सूची जो है यह अंगुत्तर निकाय से मिलता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा अंगुत्तर निकाय से। ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतांत्रिक व्यवस्था कहाँ थी? तो यह गणतांत्रिक व्यवस्था आपका था वैशाली में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा वैशाली में। जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह क्या है? तो आपका इसका राइट आंसर विशाख दत्त। विशाख दत्त द्वारा लिखा गया पुस्तक में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन किया गया। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह कौन सा है? तो यह जो आपका राइट आंसर इंडिका में। इंडिका में जो फ्रेंड पाटलिपुत्र प्रशासन का वर्णन मिलता है। इंडिका पुस्तक जो मेगास्थनीज द्वारा लिखा गया पुस्तक है। तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित किया गया था? तो तृतीय बौद्ध संगीति थे यह आपका जो है ऑप्शन नंबर जो बीस का राइट आंसर होगा, यानी कि पाटलिपुत्र में जो है यह आयोजित किया गया था। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। यह जो पाटलिपुत्र में जो है यह पाटलिपुत्र में जो है किसके शासनकाल में किया गया था? यह अशोक के शासनकाल में किया गया था। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र। किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र राजधानी के रूप में चयन किया गया था? तो पाटलिपुत्र को राजधानी बनाने वाले यह व्यक्ति शासक कौन था? तो यह आपका राइट आंसर होगा उदयन। उदयन के द्वारा जब पाटलिपुत्र को राजधानी बनाया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन था? तो अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा आपका था ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पाली भाषा में लिखा गया था। निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय की, की थी? तो दक्कन की विजय करने वाला राजा था चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्र चंद्रगुप्त था। चंद्रगुप्त मौर्य जो था ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा, जो दक्कन का विजय किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितने श्रेणियों में विभाजित किया था? तो यह सात श्रेणियों में विभाजित किया था। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अर्थशास्त्र के अनुसार सीता भूमि अभिप्राय क्या था? तो सीता भूमि हम किससे कहते थे? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि जनजात जनजातीय द्वारा जोती जाने वाली भूमि को हम लोग सीता भूमि कहते थे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, नालंदा विश्वविद्यालय में जो चीनी यात्री ह्वेनसांग था जिसने शिक्षा ग्रहण की अध्ययन किया था। अगला प्रश्न है कि जब उस जब उसने राजत्व प्राप्त किया तो यह शरीयत में नियमों और आदेशों के पूर्णतः स्वतंत्र था। बर्नी ने यह कथन किस सुल्तान के लिए कहा था? यह जो था अलाउद्दीन खिलजी के लिए जो यह कथन कहा था बर्नी ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी के लिए। सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोच्च ग्रामीण अधिकारी कौन था? तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि चौधरी। चौधरी जो था फ्रेंड्स सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोच्च ग्रामीण अधिकारी था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि मुगल प्रशासन में मदद ए मौस इंगित करता है किसे? तो यह इंगित करता है विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि, यानी कि विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि जो है यह मुगल प्रशासन में मदद ए मौस इंगित करता था। अगला प्रश्न है कि दास्तान ए अमीर हज्जा का चित्रांकन किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका चित्रांकन अब्दुस समद के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, अब्दुस समद के द्वारा। अठारहवीं सदी में बंगाल में वस्त्र उद्योग के पतन के लिए उत्तरदायी कारण क्या था? तो इसका उत्तरदायी कारण था आपका, यानी कि यहाँ पे चार ऑप्शन हो जाएगा। इसका उत्तरदायी कारण था ब्रिटेन को निर्यात करने वाले माल पर उच्च तट उच्च तट करना। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि उन्नीस सौ सत्ताईस में बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था दोस्तों कि बटलर कमेटी जो था भारत सरकार तथा देसी राज्य के मध्य संबंधों को सुधारना था। इसी कारण जो है उन्नीस सौ सत्ताईस में बटलर कमेटी का उद्देश्य लाया गया था। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि सन उन्नीस सौ पैंतीस के विधेयक के तहत गठित संयुक्त संसदीय समिति के अध्यक्ष कौन थे, जिसके परिणामस्वरूप भारत सरकार कानून उन्नीस सौ पैंतीस निर्मित हुआ था? तो यह निर्मित किया गया था आपका, इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आज का अंतिम प्रश्न दोस्तों कि उन्नीस सौ छह में मिंटो में शिमला में मिले मुसलमानों को शिष्टमंडल ने प्रार्थना की किससे किया था? तो यह प्रार्थना किया था मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन वर्ग के लिए। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों, ये जिसमें इसमें सभी जी के जी एस प्रश्न थे उसको डिस्कस करवा दिए। आपका, आप जो इसका अपना स्कोर जरूर कमेंट में लिखिएगा। अभी तक दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।